मेरे सपनों की रानी कब आएगी तू? आई रुत मस्तानी कब? रूप तेरा मस्ताना प्यार मेरा दीवाना भूल पूरा का घजधा ये मन मेरा लिखा की राह में घाय वे प्यार वागों में बहार है जिन्दकी बड़ी होनी चाहिए नंबी नहीं दोस्तों आज हम बॉलीवूड के सुपस्टा राजेश खन्ना और उनकी पत्नी डिंपल का एक ऐसा राज खोलने वाले है जिसे सुनकर आप भी शर्म से पानी पानी हो जाओगे और ये सोचने पर मजबूर हो जाओगे कि इतने शरीफ से दिखने वाले राजेश खन्ना आखिर इतना बड़ा गंदा और शर्मना काम कैसे कर सकते हैं जी हाँ दोस्तों आपको बता दे कि अरबो की संपत्ती के मालिक राजेश खन्ना ने अपनी ही बीवी डिंपल का पाढ़िया को ठेंगा दिखाते हुए लात मार कर घर से बेदखल कर दिया था वो भी केवल इसलिए क्योंकि डिंपल का पाढ़िया राजेश खन्ना की हवस को पूरी तरह से शांत नहीं कर पाती थी लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दे कि अगर आप अभी बच्चे है तो कृपया इस वीडियो को यही पर बंद कर दें क्योंकि ये केवल वयसकों के लिए ही बनाई गई है तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों राजेश खन्ना के नाजाय संबंधों और डिंपल की सेक्स कमजोरी का वो शर्मनाक राज खोलने से पहले आपको बता दें कि राजेश खन्ना ने साल 1979 में फिल्म आराधना की सफलता से 1971 तक लगातार 15 हिट फिल्मों का जो चुरुआत करने वाले सुपर स्टार राजेश खन्ना की लोगप्रियता का ये आलम रहा की उपर आका और नीचे काका की ही चर्चा बॉलीवुड में होती रही और काका उस दौर में अपनी फिल्मों की बदौलत अरबों की संपत्ती के मालिक बन गए फिल्म बॉबी के सेट पर राजेश खन्ना और डिम्पल की मुलाकात हुई थी डिम्पल राजेश खन्ना की बहुत बड़ी फैन थी राजेश खन्ना को डिम्पल का पाढ़िया इतनी पसंद आए कि मात्र चार दिनों में दोनों शादी के लिए तैयार हो गए उस वक्ट डिम्पल मात्र साड़े 15 साल की थी और राजेश 30 साल के राजेश खन्ना के सपनों में खोई डिम्पल के पास उन्हें मना करने का कोई भी कारण नहीं था पर राजेश खन्ना ने एक शर्थ जरूर रखी थी कि शादी के बाद डिम्पल फिल्मों से दूर हो जाएंगी लिकिन राजेश से शादी के बाद जब डिम्पल की फिल्म बॉबी रिलीज हुई तो इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर सारे रिकॉर्ड तोड़ दिये डिम्पल रातो रात सुपस्टा बन गई तब इनका फिल्मों के प्रती फिर से मोह जग गया डिम्पल काम करना चाहती थी संभव है कि यही से दोनों की अनबन की शुरुवात हुई इधर कई फ्लॉप फिल्मों के बाद राजेश खन्ना ने फिल्म सौतन्ट में कमबैक किया फिल्म की शूटिंग के दोरान ही राजेश खन्ना और टीना मुनीम एक दूसरे के करीब आ गए और डिम्पल का पाड़िया के लिए उनका गुसा बढ़ता गया एक बार डिम्पल और राजेश शूटिंग के सिलसिले में मौरिशस में थे उन्ही दिनों कई बार डिम्पल ने अपनी आखों से देखा कि राजेश खन्ना टीना मुनीम के रोमैंस में सभी हदों को पार कर रहे हैं तो वे बिना किसी को कुछ बताए मुंबाई वापस आगाई आते आते डिम्पल के शीशे पर डिम्पल ने कुछ लिख छोड़ा था गुसे में इतनी बड़ी बात को राजेश खन्ना ने भी हलके में लिया और पहले की तरह टीना मुनीम के साथ शूटिंग करते रहे हाला कि उसके बाद डिम्पल उनके घर आशीरवाद में कभी नहीं लोटी डिम्पल से अलग हो जाने के बावजूद राजेश खन्ना ने उन्हें कभी तलाक तो नहीं दिया पर अपने एगो स्वभाव के चलते उन्होंने अपनी संपत्ती से बेदखल जरूर कर दिया इस मामले पर हाइकोर तक बहसे हुई बेटी ट्विंकल और दामाद अक्षे कुमार खास दोस्तों और फैमिली डॉक्टर दिलीप के सामने काका की वसीयत पड़ी गई जिसमें यह सामने आया कि डिंपल को संपत्ती का हिस्सा नहीं मिलेगा राजेश खन्ना करीब 1000 करोड की संपत्ती बेटी ट्विंकल खन्ना वर रिंकी खन्ना के नाम कर गए थे तो दोस्तों राजेश खन्ना के इस फैसले के बारे में आपके क्या विचार है हमें कमेंट करके जरूर बताएं और साथ ही हमारे चैनल को भी सबस्क्राइब कर दें धन्यवाद